दोस्तों, जब चंद्रशेखर आजाद रावण ने कहा कि मैं अपने पार्टी से चुनाव लड़ूंगा नगीना लोकसभा सीट पर, तो मैं बहुत खुश हो गया। मतलब चलो अपने पार्टी का वजूद तो बढ़ा रहे हैं, लेकिन जिस पार्टी ने चंद्रशेखर आजाद रावण को, जिस गठबंधन ने चंद्रशेखर आजाद रावण को धोखा दिया, जिस गठबंधन ने यह साबित कर दिया कि दलित समाज दलित ही है, उस गठबंधन के साथ चंद्रशेखर आजाद रावण शामिल होने जा रहे हैं। जालौन में करने वाले हैं एक बड़ी रैली कांग्रेस की तरफ से। ये कहां तक सही है चंद्रशेखर आजाद रावण का? और चंद्रशेखर आजाद रावण बसपा का सपोर्ट ना करें, लेकिन कम से कम अपने पार्टी का तो वजूद बढ़ाएं। लेकिन वो कांग्रेस के पीछे अब भी भाग रहे हैं, जब तब जब कांग्रेस ने अपने गठबंधन का इन्हें हिस्सा नहीं माना था। आप कल्पना नहीं कर सकते। वो तमाम जो बड़ी खबर आज वायरल है उन पर बातचीत करेंगे। आकाश आनंद से सहमति जताई है दिल्ली के पूर्व मंत्री राजेंद्र पाल गौतम जी ने। आज वो बड़ी खबर है, आपको सुनना चाहिए। और भीम आर्मी के प्रदेश उपाध्यक्ष ने ये जानकारी दी है और उन्होंने कहा मैं संगठन को छोड़ रहा हूं। उन्होंने बताया कि मैं पाँच साल पूरी निष्ठा से इस संगठन में काम किया, लेकिन आज वो कांग्रेस के साथ जा रहे हैं, मैं इस संगठन को छोड़ दूंगा। सोचिए, ये बड़ी खबर है और तमाम ऐसी खबरें जो वायरल हो रही है। और इस समय कांग्रेस बीजेपी से ज़्यादा बेहतर प्रदर्शन आकाश आनंद कर रहे हैं। तो ऐसे तमाम खबर है। बाबर का बच्चा जय श्री राम बोलेगा, इस पर आकाश आनंद ने वो जवाब दिया जो पूरे सवर्ण समाज, बहुजन समाज, दलित समाज और खासकर मुसलमान समाज को देखना चाहिए। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। साथियों, नफरत वाली सोच ना रखो, सबका साथ दो और सबके साथ चलो। भारत की और बुद्ध की सबसे बड़ी यह परंपरा है। किसी जीव पर हत्या, किसी जीव की हत्या ना करो, किसी को मारो ना, ये बुद्ध का सबसे बड़ा विचार है। तो आज इन तमाम खबरों को हम शुरू करेंगे, एक एक खबर आपको बताने की कोशिश करेंगे। चुनाव में इस समय आकाश आनंद पूरे फुल फॉर्म में नजर आ रहे हैं। जहां पर भी रैली होती है, बीजेपी के बुलडोजर, बीजेपी के काले धन, बीजेपी की भ्रष्टाचारी पर लगातार इल्जाम लगाते हुए नजर आ रहे हैं। बहुजन समाज के साथ साथ सवर्ण समाज भी इन्हें पसंद कर रहा है और लगातार सवर्ण समाज की आवाज़ बन रहे हैं बीएसपी राष्ट्रीय कोऑर्डिनेटर आकाश आनंद। तो ऐसे तमाम आज की जो खबर है वो आपको बताऊंगा, लेकिन इसमें एक ट्विस्ट ये आया जो मैंने पहले भी बताया आपको कि आखिर क्या वजह हो सकती है चंद्रशेखर आजाद रावण को कि जिस गठबंधन ने आपको उस गठबंधन का हिस्सा नहीं माना और आप उस गठबंधन के साथ जा रहे हैं, उसकी रैली करने जा रहे हैं, तो पूरे कहीं ना कहीं दलित समाज का अपमान करवा रहे हैं आप। जिस अखिलेश यादव ने आपको कहा कि ये छोटे नेता हैं और जिस अखिलेश यादव ने आपको अपने गठबंधन का हिस्सा नहीं माना, आपको कुछ दिनों तक अपने आगे पीछे घुमाया, उसके बाद नगीना लोकसभा सीट पर अपना प्रत्याशी उतार दिया, तो ये आपके साथ कहाँ तक इंसाफ हुआ और आप फिर से उसी कांग्रेस के पहले में जा रहे हैं। कुछ लोगों का कहना है कि मुझे शक हो रहा है कि आरएसएस और कांग्रेस के नेता तो चंद्रशेखर नहीं हैं। तो ऐसे तमाम अफवाहें हैं, तमाम खबरें हैं जिसको प्रमाण करना है और प्रमाणित आपको देना भी है। तो आपको एक एक खबर बताएंगे इंद्र मेघवाल को लेकर के। बड़ी खबर है, जब भीम आर्मी व तमाम बहुजन समाज के कार्यकर्ताओं पर लाठी पड़ी थी, जो बहुजन समाज के काम करने वाले लोग हैं उन पर तमाम जो है लाठी से मारा गया था, तब उस समय चंद्रशेखर आज़ाद रावण ने जो वादा किया था, शायद वादा वादा आज भूल चुके हैं, इसीलिए वो कांग्रेस के साथ जा रहे हैं, क्योंकि उसमें जो अशोक गहलोत की सरकार थी वो खुला खुला इंद्र मेघवाल के तमाम जो साथी थे, मतलब जो उनके पक्ष में गए हुए थे, उनके ऊपर तमाम लाठियां बरसी थी। तो इसे भूलना नहीं चाहिए और और आज जो वो खबर है उसे सुनना चाहिए। गौरव पाल ने लिखा कि प्रधानमंत्री का होश उड़ा रहे हैं आकाश आनंद। तो ये बड़ी खबर है आज की। और आपको पहली खबर की अगर बात करें, राजेंद्र पाल गौतम सहमति जताते हुए आकाश आनंद से, उन्होंने अपने एक्स अकाउंट पर लिखा कि यह जो तथ्य आकाश आनंद बीएसपी बता रहे हैं वास्तव में गौर करने लायक है। हमारे दलित, आदिवासी व पिछड़े वर्ग के लोग बेहद भोले भाले हैं। इन्हें यह पता ही नहीं है कि केंद्र की सरकार जो लगभग 80 करोड़ लोगों को राशन देती है, वह आप बीड़ी के बंडल, माचिस आदि पर टैक्स देते हैं, उसी पैसे से यह राशन आता है। यह सरकार देश के लोगों को रोजगार देने के बजाय गरीब बनाए रखना चाहती है। तो राजेंद्र पाल गौतम न कभी डरे हैं और न कभी डरते हैं, चाहे फिर वो अरविंद केजरीवाल की सरकार में रहे हों या फिर यूपी के ऊपर सवाल उठाना हो या फिर देश के किसी भी राज्य के सरकार के ऊपर उंगली उठाना हो, तो तमाम बहुजन मिशनरियों के साथ उस सरकार पर भी कटाक्ष करते हैं, क्योंकि वो बहुजन समाज के हितैषी हैं। आखिर वो बड़ी खबर आपको बताते हैं कि गौरव पाल ने क्या लिखा है। गौरव पाल लिखते हैं, प्रधानमंत्री के बयान पर आकाश आनंद ने जमकर धोया और कहा, आप बुलडोजर की नहीं गद्दारों की सरकार चलाते हो। सोचो, ऐसा आज तक किसी नेता के अंदर हिम्मत नहीं हुई कि सीधा सीधा बीजेपी के साथ टक्कर ले सके। अब सोचिए, जो मायावती जी को कभी बीजेपी की बी टीम कहते थे, उन्हें यह वीडियो देखकर शर्म आ जानी चाहिए, क्योंकि मायावती जी संवैधानिक पद पर रहती हैं और संविधान के अंडर में काम करती हैं। और आज जो इस तरह से आकाश आनंद का आप रुख देख रहे हैं, ये युवा खून है और ये बता रहा है कि बहुजन समाज के प्रति अत्याचार होगा तो हम बर्दाश्त नहीं करेंगे।
बहुजन समाज के साथ साथ सवर्ण समाज भी आकाश आनंद का साथ दे रहा है और आकाश आनंद बीएसपी बहुजन समाज के साथ साथ सवर्ण समाज को भी बराबर की भागीदारी बहुजन समाज पार्टी में दे रही है। बहुजन समाज पार्टी त्यागी समाज, ब्राह्मण समाज को भी आ, संसद भेज रही है, राज्यसभा का सदस्य बना रही है, क्योंकि वो चाहती है कि ये अपने समाज की बात जाकर लोकसभा राज्यसभा में करें। तो ऐसे तमाम आज की खबर जो वायरल थी उस पर बताएंगे, लेकिन आज की वो मुख्य खबर आपको आ, सुनना चाहिए जिसे दलित समाज इंद्र मेघवाल को बचाने के लिए बहुत प्रयास किया और उस पर लाठियां भी खाई, लेकिन आज चंद्रशेखर आज़ाद रावण उस पार्टी के साथ जा रहे हैं। सोचिए, उस पार्टी के साथ जाना गलत बिल्कुल नहीं है। आप चाहे कांग्रेस से गठबंधन कीजिए, फिर चाहे आप समाजवादी से कीजिए, किसी भी पार्टी से आप गठबंधन कीजिए, बीजेपी से भी कर सकते हैं, लेकिन आपको ये सोचना है कि जिस पार्टी ने आपको कुछ भी नहीं समझा, जब नगीना में चुनाव बिल्कुल करीब आ चुका तब उन्होंने अपने प्रत्याशी को आपके खिलाफ वहां पर उतार दिया। चंद्रशेखर आजाद रावण को कभी भी इंडिया गठबंधन का हिस्सा नहीं माना और आज चंद्रशेखर आजाद रावण कांग्रेस का प्रचार प्रसार करने के लिए जालौर जा रहे हैं, तो कितनी शर्मनाक की बात है। खैर, प्रदेश उपाध्यक्ष मोतीलाल अहिरवार लिखते हैं, जिस संगठन के लिए पिछले पाँच वर्षों से निष्ठापूर्ण ईमानदारी से काम किया, आज वो संगठन मुझे कांग्रेस को समर्थन देने को बोल रहा है। पहले दिन जालौर लोकसभा का फॉर्म खींचने का दबाव प्रदेश प्रभारी और प्रदेश अध्यक्ष द्वारा किया जा रहा है। मैंने उनकी बात नहीं मानी तो आज ये हुआ। सोचिए, तो ये बड़ी खबर है और इसे जीती रोजरिया ने अपने एक्स अकाउंट पर लिखा कि अब समय बदल गया है, चंद्रशेखर की मानसिकता भी बदल गई है। इंद्र मेघवाल की घटना पर तत्काल मुख्यमंत्री अशोक गहलोत तमाशा देख रहे थे, तो वहीं आंदोलन करने वाले दलित समाज पर लाठियां बरसवा रहे थे। आज उसी गहलोत के बेटे के लिए चंद्रशेखर आज़ाद, उनकी भीम आर्मी वोट मांगने क्या जालौर की जनता अब इंद्र मेघवाल को लेकर दिए गए चंद्रशेखर द्वारा वादों को भूलेगी। सोचिए, ये तमाम वो बड़ी खबर है जो वायरल हो रही है। और आपको बता दें, क्या इंद्र मेघवाल को इंसाफ मिल पाया? जो अशोक गहलोत की सरकार थी जालौर में, राजस्थान में, माफ़ कीजिएगा, अशोक गहलोत की जो तत्कालीन सरकार थी उस समय, और उस समय पर दलितों पर अत्याचार हुआ और आज अशोक गहलोत के बेटे के लिए वो जो है चुनाव प्रचार करेंगे, भीम आर्मी चुनाव प्रचार करेगी, तो क्या इसको वहाँ की जनता माफ़ कर पाएगी? खैर, आज वो बड़ी खबर आपको बताते हैं। आकाश आनंद ने एक बयान पर कटाक्ष किया है। दोस्तों, कटाक्ष ये है कि the news 24 लिखता है, कि बाबर का बच्चा बच्चा भी जय श्री राम बोलेगा। बीजेपी नेता सीपी जोशी ने दिया विवादित बयान कि बाबर का बच्चा बच्चा भी जय श्री राम का नाम बोलेगा। तो इस पर आकाश आनंद ने मुसलमानों का पक्ष रखते हुए और धार्मिक उत्पाद ना हो पाए जिस तरह से सीपी ने बयान दिया, उसका मुंहतोड़ जवाब आकाश आनंद ने इस तरह से दिया कि चुनाव और वोट के आगे इनको कुछ समझ नहीं आता, कम से कम थोड़ी शर्म ही कर लेते। नफरत और धर्म की राजनीति में अंधे भाजपा के नेता ये भूल जाते हैं कि देश में लोकतंत्र है। इनके शब्द, इनकी भाषा लोकतंत्र के लिए खतरा है। ECI CVEEP क्या इसको संज्ञान में लिया जाएगा? सोचिए, ये बड़ी खबर है और बड़ी चतुराई के साथ आकाश आनंद ने इन पर दबाव डाला है। खैर, आप लोगों को क्या लगता है, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। साथियों, इस वीडियो में बस इतना ही। मिलेंगे एक और खबर एक नए राजनीतिक मुद्दे, सामाजिक मुद्दों के साथ। तब तक के लिए जय भीम, नमो बुद्धाय।